दोस्तों, हमारे YouTube channel info master में आपका स्वागत है। खुशी एक ऐसी फीलिंग है जिसे सभी लोग हमेशा महसूस करना चाहते हैं। जीवन के उतार चढ़ाव की वजह से लोग बेहद निराश हो जाते हैं, जिससे वो खुश रहना या मुस्कुराना भूल जाते हैं। लेकिन खुशी और मुस्कुराहट आपको जीवन में दुखों से लड़ने में मदद करती है, तो वहीं खुश रहने से आप में कॉन्फिडेंस भी आता है, जिससे आप अपने काम को बेहतर तरीके से कर पाते हैं। इसलिए आज हम आपको खुश रहने के तरीके बताने के साथ ही उन गलत आदतों के बारे में बता रहे हैं जो अक्सर आपको दुखी बनाए रखती हैं। अगर आप अपनी लाइफ में हमेशा खुश रहना चाहते हैं तो सबसे पहले अपनी गलतियों की जिम्मेदारी खुद लेना सीखें और दूसरों की कमियां निकालना बंद कर दें। इससे जहां आपके दूसरों के साथ संबंध खराब नहीं होंगे, वहीं अपनी गलतियों को समझने और उन्हें सुधारने का मौका मिलेगा। गलती में सुधार होने पर आप एक खुशी महसूस करेंगे। कई बार हम सभी लोग छोटी सी बात को अपनी सोच की वजह से काफी बड़ा बना देते हैं, जिसका असर रिश्तों पर भी देखा जाता है। ऐसे में अगर आप खुश रहना चाहते हैं और अपने रिश्तों को बरकरार रखना चाहते हैं तो सबसे पहले हर बात पर बिना जाने रिएक्शन या ओवर रिएक्ट करना बंद कर दें। इससे आप हमेशा खुद को खुश महसूस करेंगे। आमतौर पर गॉसिपिंग या अपने आसपास के लोगों की निंदा करने वाले लोग काफी नेगेटिव होते हैं, जिससे वो अक्सर खुद को दुखी महसूस। लेकिन अगर आप खुद को खुश रखना चाहते हैं तो अपने में बदलाव करते हुए नेगेटिव सोच और नकारात्मक भाषा को दूसरों के लिए उपयोग करना बंद कर दें। इससे आपके सभी के साथ रिश्ते बेहतर होंगे, साथ ही आप खुद को खुश महसूस करेंगे। जो लोग हमेशा नेगेटिव सोच में घिरे रहते हैं वो अक्सर छोटी-छोटी परेशानियों में खुद को असहाय, अकेला और कंफ्यूज महसूस करने लगते हैं, जबकि खुश रहने वाले लोग प्रॉब्लम्स को अपने लिए एक अवसर मानते हुए उसे हल करने के उपाय तलाशते हैं और खुद को बेहतर बनाने का काम करते हैं। इससे जहां प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के सॉल्यूशन मिलते हैं, वहीं आप में कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। अगर आप लाइफ में हमेशा खुश रहना चाहते हैं तो सभी लोगों से एक स्माइल के साथ बात और दोस्ती करें। इससे जहां आपको नए दोस्त में आप वक्त वक्त पर कई सारी चीजें सीख सकते हैं। इसके अलावा दोस्ती करने से छोटी बड़ी परेशानियों को हल करने में भी मदद मिलती है।